हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। बच्चों, आज हम पाठ पढ़ रहे हैं शेखबाज मक्खी, जो अपनी बहुत सेखी दिखा रही थी, उस मक्खी की कहानी है ये। एक जंगल था, उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहाँ आ पहुँची। शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था, इसलिए मक्खी शेर के कान के एकदम पास भिन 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 करने लगी। शेर को बहुत मुश्किल से नींद आई थी। उसने पंजा उठाया, मक्खी उड़ गई। लेकिन फिर से शेर के कान के पास भिन भिन शुरू हो गई। अब शेर को गुस्सा आया, वह दहाड़ा, अरे मक्खी दूर हट, वरना तुझे अभी जान से मार डालूँगा। मक्खी ने धीरे से कहा, छी छी, जंगल के राजा के मुँह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है? शेर का गुस्सा बढ़ गया। शेर का गुस्सा बढ़ गया। उसने कहा, एक तो मुझे सोने नहीं देती, ऊपर से मेरे सामने जवाब देती है। चुप हो जब, वरना अभी। मक्खी बोली, वरना क्या कर लोगे? मैं क्या तुमसे डर जाऊँगी? मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ, हिम्मत हो तो आ जाओ। अब शेर तो आग बबूला हो गया और मक्खी ने चुनौती दे दी शेर को कि अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो तुम आ जाओ। शेर हो उठा, उसने कान के पास पंजा मारा। मक्खी तो उड़ गई पर कान जरा छिल गया। मक्खी उड़कर शेर की नाक पर बैठी तो उसने मक्खी को फिर पंजा मारा। मक्खी उड़ गई, अब की बार शेर की नाक छिल गई। कभी मक्खी कभी शेर के माथे पर बैठती, कभी गाल पर तो कभी गर्दन पर। शेर पंजा मारता जाता और खुद को घायल करता जाता। तभी मक्खी तो फट से उड़ जाती। अंत में शेर ऊब गया, थक गया। वह बोला, मक्खी बहन अब मुझे छोड़ो, मैं हारा और तुम जीती, बस। मक्खी घमंड में चूर होकर उड़ती हुई आगे बढ़ी। सामने एक हाथी मिला। मक्खी ने कहा, अरे हाथी, मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर को हराया है, इसलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा। हाथी ने सोचा, इस पागल मक्खी से बहस करने में समय कौन बर्बाद करे। हाथी ने सूंड उठाकर मक्खी को प्रणाम किया और आगे बढ़ गया। सामने से आ रही लोमड़ी ने यह सब देखा। लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराने लगी। इतने में मक्खी ने लोमड़ी से कहा, अरे ओ लोमड़ी, चल मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर और विशालकाय हाथी को भी हरा दिया है।
लोमड़ी ने उसे प्रणाम किया, फिर धीरे से बोली, धन्य हो मक्खी रानी, धन्य है आप, धन्य हो, धन्य है आपका जीवन और धन्य है आपके माता पिता। लेकिन मक्खी रानी, उधर वह मकड़ी दिखाई दे रही है ना, वह आपको गाली दे रही थी, उसकी जरा खबर लो न। यह सुनकर मक्खी गुस्से से लाल हो उठी। मक्खी बोली, उस मकड़ी को तो मैं चुप चुटकी बजाते ही खत्म कर देती हूँ। यह कहते हुए मक्खी मकड़ी की तरफ़ झपटी और मकड़ी के जाल में फंस गई। मक्खी जाल, जाले से छूटने की ज्यों ज्यों को, कोशिश करती जा, करती गई त्यों त्यों और भी अधिक उसमें फंसती चली गई, फंसती गई। अंत में वह थक गई, हार गई। यह देखकर लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराती हुई वहाँ से चलती बनी। देखो बच्चों, इस पाठ में हमने क्या सीखा कि जैसी करनी वैसी भरनी। मक्खी ने शेर को परेशान किया, हाथी से प्रणाम करवाया और लोमड़ी से प्रणाम करवाया। लोमड़ी बहुत तेज होती है और लोमड़ी ने उसे मज़ा चखाने के लिए मकड़ी के जाल में फंसा दिया और वह जाल में ऐसी फंसी कि उससे फिर निकला नहीं गया। बच्चों, आप इस पाठ को पढ़ेंगे और समझेंगे और इसका जो शीर्षक इसका जो सार है वो आप लिखेंगे, यानी आपने इस पाठ से क्या शिक्षा प्राप्त की।